दोस्तों अब इस वीडियो में हम बहुत आसान तरीके से समझने वाले हैं integration of cos square x कैसे पता करें। इस वीडियो को पूरा देखिए। चले हम इसकी शुरुआत करते हैं। बिल्कुल सिंपल है दोस्तों, हम अपना integration को इस सिंबल के द्वारा लिखते हैं। यहाँ पे कोस स्क्वायर एक्स का कर रहे हैं। देखो यहाँ क्या आ गया, एक्स यानी विथ रेस्पेक्ट टू एक्स किया जाएगा, विथ रेस्पेक्ट टू एक्स यानी इसके साथ डी एक्स लिखा जाएगा और इसको हम आई के इक्वल टू लेकर चलते हैं ताकि इसको हमें बार बार ना लिखना पड़े। आई को लिखते ही मतलब ये आ गया। ओके, अब देखो यहाँ पे मैं एक फॉर्मूला काम में लेने वाला हूँ, यानी त्रिकोणमिति फंक्शन के integration करने से पहले आपको त्रिकोणमिति के सारे फॉर्मूले याद होने चाहिए, तभी आपके लिए त्रिकोणमिति फंक्शन का integration करना चुटकियों का खेल होगा। तो देखो हम जानते हैं अपना फॉर्मूला कि कोस टू एक्स बराबर two cos square x minus one, ठीक है। ये जो माइनस वन है इसको दोस्तों मैं इस साइड लेके आ जाऊंगा और यहाँ क्या बच जाएगा आपके पास, देखो टू कोस स्क्वायर एक्स बच जाएगा। फिर इस टू को भी मैं इस साइड लेके आ जाऊंगा तो आपके पास यहाँ पे फॉर्मूला क्या बन गया, देखो कोस स्क्वायर एक्स बराबर ये माइनस इस साइड लेके आया तो हम जानते हैं कि दोस्तों जब हम साइड चेंज करते हैं तो आपका माइनस से क्या हो जाता है, प्लस हो जाता है, ठीक है। यहाँ जो यह गुणा में है इसके साथ जो टू गुणा में, इसको जब मैं दूसरी साइड लेके आता हूँ तो मल्टीप्लाई से आपका दोस्तों किस में चला जाता है, आपका डिवाइड में चला जाता है, यानी इसके डिवाइड में टू आ गया। इस तरह से यहाँ पे कोस स्क्वायर एक्स के इक्वल टू ये फॉर्मूला आ गया। अब देखिए मैंने ये फॉर्मूला क्यों लिखा, बिल्कुल सिंपल सा लॉजिक, अभी आपको पता लग जाएगा। कोस स्क्वायर एक्स की जगह मैंने ये लिख दिया, वन बाई टू को मैंने बाहर ले लिया, कांस्टेंट है, कांस्टेंट को integration से बाहर लेके लिख देते हैं। अब देखिए हम इन दोनों का integration जानते हैं, यानी वन का integration भी जानते हैं और कोस टू एक्स का integration भी जानते हैं। तो ऐसा लिखने से क्या हुआ दोस्तों, हमारे लिए integration करना आसान हो गया। ये फंक्शन उन फंक्शन में कन्वर्ट हो गया जिनका integration हम जानते हैं, इसीलिए हमने ये फॉर्मूला काम में लिया। बिल्कुल सिंपल सी बात है। देखो यहाँ पे कोस का integration क्या होता है, साइन, और यहाँ जो x के गुणा में कांस्टेंट होता है वो डिवाइड में आ जाता है, और यहाँ वन का integration x और साथ में आपका कांस्टेंट c आ गया। अब देखो वन बाई टू को जब मैं अंदर मल्टीप्लाई करूँगा तो आपका क्या बनेगा, टू मल्टीप्लाई टू कितना, फोर साइन टू एक्स, यहाँ एक्स बाई टू आ गया प्लस सी। तो इस तरीके से आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे आपका कोस टू एक्स का, सॉरी कोस स्क्वायर एक्स का integration का वैल्यू क्या बन गया, यह है जो आपका वैल्यू बन गया। ठीक है, आसान लगा तो नीचे कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.